Hello friends, welcome back my new cooking blogs. कैसे हैं आप लोग? आई होप आप लोग बहुत अच्छे और स्वस्थ होंगे। फ्रेंड्स, आज हम बनाएँगे अंडा करी, वो भी Restaurant स्टाइल में। देखिए फ्रेंड्स, ये अंडा करी देखने में कितना टेस्टी लग रहा है ना, खाने में भी, भी बिल्कुल उतना ही टेस्टी होगा। फ्रेंड्स, इसको बनाना भी उतना ही आसान है। चलिए इसको बनाने के प्रोसेस में चलते हैं। पहले हमने चूल्हे पर रख दिया एक ठो कढ़ाई और उसमें डालेंगे एक से डेढ़ चम्मच ऑयल। फ्रेंड्स, यहाँ पर हम रिफाइन ऑयल का यूज कर रहे हैं, आप चाहे तो किसी भी ऑयल का यूज कर सकते हैं, जो ऑयल आप खाते हैं उसका आप यूज कर सकते हैं। यहाँ पे रिफाइन ऑयल डाल दिए। अब ये ऑयल गर्म हो जाएगा, उसमें हम डालेंगे दो मीडियम साइज़ के कटे हुए प्याज। इस अंडा करी को बनाने के लिए प्याज को हमें डीप फ्राई करना बहुत ज़रूरी है, इसीलिए इस प्याज को हम डीप फ्राई होने तक भूनेंगे। जब प्याज हमारा डीप फ्राई हो जाएगा, उसमें हम डालेंगे चार से पाँच लहसुन की कलियाँ, दो से तीन हरी मिर्च और दो इंच अदरक का टुकड़ा, और उसको भी इस प्याज के साथ हम भून लेंगे। प्याज अच्छे से पक चुके हैं। अब हम इसमें डाल देंगे दो मीडियम साइज के कटे हुए टमाटर और टमाटर के साथ ही डालेंगे हल्का सा नमक, ताकि प्याज अच्छे से गल जाए। नमक डालने के बाद हम इसको अच्छे तरीके से मिक्स कर देंगे और इसको ढक के दो से तीन मिनट के लिए पकने के लिए छोड़ देंगे, ताकि टमाटर अच्छे से गल जाए। प्याज और टमाटर अच्छे से गल चुके हैं। अब हम इसको निकाल के एक अलग प्लेट में रख देते हैं ताकि ये ठंडा हो जाए। तब तक फिर से हम उसी कढ़ाई को गैस पर रख दिए हैं और उसमें डालेंगे एक चम्मच तेल। तेल को गर्म होने देंगे। जब तेल हमारा गर्म हो जाएगा, उसी में हम डालेंगे एक चुटकी हल्दी पाउडर और एक चुटकी कश्मीरी लाल मिर्च पाउडर। इन मसाले को हम तेल में अच्छी तरीके से मिला लेंगे। अपने फ्लेम को मीडियम में ही रखेंगे ताकि ये मसाले जले ना। अब देखिए फ्रेंड्स, ये अंडे को किसी फॉग या नाइफ के मदद से हल्के हल्के होल बना लेंगे। मैंने सारे अंडे में होल बना लिए हैं। अब इसको हम इस तेल में डाल देंगे और इसको डीप फ्राई होने तक भुनेंगे। अंडे डीप फ्राई हो चुके हैं। अब हम इसको एक प्लेट में निकाल लेंगे और इसी कढ़ाई में दो चम्मच और ऑयल डालेंगे। अगर आप चाहें तो दूसरा कढ़ाई का यूज कर सकते हैं, लेकिन इसमें जो बचे हुए तेल है उसको हम नुकसान नहीं करेंगे। इसी में दो चम्मच ऑयल डालेंगे और इसमें डाल देंगे हाफ चम्मच जीरा, एक बड़ी इलायची, एक छोटी इलायची, एक छोटा सा दालचीनी का टुकड़ा और एक लवंग।
इसको तेल में अच्छे से पका लेंगे। जब ये अच्छे से चटक जाए तो हम जो ग्राइंड करके रखे थे प्याज और टमाटर लहसुन का पेस्ट इसमें डाल देंगे। इस पेस्ट को हम तेल में अच्छे से तीन से चार मिनट के लिए ढक कर पकाएँगे, जब तक कि मसाले से तेल ना छोड़ दे। देखिए फ्रेंड्स, मसाले अच्छे से पक चुके हैं। अब हम इसमें डालेंगे कुछ बेसिक मसाले। हाफ टेबल स्पून हल्दी पाउडर, कश्मीरी लाल मिर्च पाउडर, जीरा पाउडर और धनिया पाउडर। जीरा पाउडर और धनिया पाउडर हम समान मात्रा में डालेंगे और उसमें थोड़ा सा तीखापन के लिए ऐड कर देंगे एक चुटकी लाल मिर्च पाउडर, स्वाद अनुसार नमक। इन मसालों को हम पेस्ट के साथ अच्छे से भूनेंगे। इसको ढक के हम तीन से चार मिनट के लिए भूनेंगे, जब तक ये तेल ना छोड़ दे मसाले। फ्रेंड्स, मैं बार-बार ये बात बोल रही हूँ, लेकिन जब तक मसाले के ऊपर तेल नहीं आते तब तक हमको पता नहीं चलता है कि मसाला भूनना है कि नहीं। देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पे मसाले भून चुके हैं, बिल्कुल परफेक्ट, एकदम Restaurant स्टाइल में। अब इसमें हम डाल देंगे दो से तीन चम्मच फेंटे हुए दही। दही हम डालते वक्त फ्लेम को एकदम लो कर देंगे, जिससे हमारा दही फटे नहीं। बहुत बार दही डालते वक्त तेज आंच पर दही फट जाते हैं और ग्रेवी हमारे ख़राब हो जाते हैं, इसीलिए हम आंच को कम कर देंगे, जिससे हमारे ग्रेवी फटे नहीं। और इसको ढक के एक से दो मिनट के लिए पकाएंगे। देखिए फ्रेंड्स, ग्रेवी अच्छे से पक चुके हैं। अब हम इसमें डाल देंगे जो अंडे फ्राई करके रखे थे उसको, और इस अंडे को मसाले के साथ अच्छे से मिलाएंगे। अंडे मिलाने के बाद अब हम इसमें ऐड कर देंगे पानी ग्रेवी के लिए। आप अपने हिसाब से ग्रेवी रख सकते हैं, थिक या पतला, लेकिन इस करी का ग्रेवी थोड़ा सा थिक रखेंगे तो ही अच्छा लगेगा। अब हम इसमें ऐड कर दिए पानी। पानी ऐड करने के बाद हम इसमें डालेंगे आधा चम्मच गरम मसाला और साथ ही डालेंगे थोड़ा सा कसूरी मेथी। हाथों से इसको क्रश करके इसमें डाल देंगे, जो पहले से ही हमने रोस्ट करके रखा हुआ था। अगर आप कसूरी मेथी नहीं डालना चाहते हैं तो धनिया पत्ता काट के डाल सकते हैं, लेकिन फ्रेंड्स आप धनिया पत्ता और कसूरी मेथी दोनों साथ ना डालें, किसी एक को ही डालें। अब इन कसूरी मेथी और गरम मसाले को ग्रेवी के साथ अच्छे से मिक्स करेंगे और इसको ढक के फुल आंच पे दो से तीन मिनट के लिए पकाएंगे। फ्रेंड्स, अगर आप अंडा करी खाने की शौकीन हैं तो इस रेसिपी को एक बार ज़रूर ट्राई करें। यकीन माने फ्रेंड्स, आपको ज़रूर ये पसंद आएगा। देखिए फ्रेंड्स, दो मिनट हो चुके हैं और अंडा करी बन के बिल्कुल रेडी हो चुका है। दिख रहा है ना बिल्कुल होटल जैसा अंडा करी। आप भी इसे एक बार ज़रूर ट्राई करिएगा। फ्रेंड्स, आप इसको गरम-गरम रोटी, चावल, नान या कुलचा किसी के भी साथ खा सकते हैं, ये सब में परफेक्ट जाएगा। अगर फ्रेंड्स, अगर आज का रेसिपी आपको पसंद है तो प्लीज़ मेरी वीडियो को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब ज़रूर करें। Bye friends, take care.